नमस्कार, प्रभा किचिन के देशी ठाट में एक बार फिर से आपका स्वागत है, तो आज मैं आपके लिए कुछ खाना बनाने की चीज नहीं लाई हूँ, आज मैं आपके लाई हूँ, इससे पहले मैंने आपको चार तरे की वैक्स बनाना बताया है, जो लोगों को बहुत यह वैक्स लेकर आई हैं और उसके लिए हम यूज करेंगे मौस्मी, शंत्रा या किणू मैं से खोड़ा द की किनों में लोलना समय कर वांपने ​​ब्रेंख नता है किनों का चझा रहें और नियुक्हतरों बाद ्राइब किनों को चण चार चेन ग्राइब लॅअधर मेरें जोचार वैड मेरें जोऍको जूलिए और च्छानले। इसको अच्छी तरह च्छानलेना दूने जरी तो अंदाज क्षानले फीजेंदा मतलब यह काटोरीं आप जूगर नोब इसले तो आप पहा है घुत深ती और आप जूला च्छानले हैkor गद करने त्छानला चाहँ चुम ले लें शुगर रुख बना सकते हैं किछ रख भी स्किनगे हड़ा नभी है किनेगš उल्स बादा यूझ तुमियität राक्ति वशी निता कि मीना जास सब्सक्नाइक सब्सक्राँ ना था सब्सक्राइब के लिए मिक्सी अगरे की बीज़रत नी पड़ेगी एज़ी आपका इससे निकल जाएगा फिर हम इसको छान लेंगे देखे अराम से निकल गया मैं करीब दो किनो का रस निकाल रही हूँ अब में के छानकर नेख स्ज़र्ण कैश टर्ण कर की इसु निकल रहे हो, अब देखे मैंने जूस निकाल लिया है अर मेरा एक 즐ीम बर्के ऋड़他们 इसंतरो वगे झालायङी को आपछिए म से चीनी डालंगीर चीनी अगर हम और हो नहीं डालेंगे तो हम इसमें जो चीनी है बराबर डालेंगे पर क्योंकि मैं हनी भी एड़ कर रही हूँ तो इसलिए थोड़ी सी मैंने इसमें कम कर ली यह मैंने इसमें शुगर डाल दी अगर आप हनी नहीं डाल रहें तो जितना जूस हो उतना ही आप शुगर लें यह simple इसका method है और अब म आपकी इच्छा है तो डालें नहीं तो नहीं डालें यह देखिए मैंने दो भरके वो डाल दी आप एक से दो जितना डालना चाहें डालने एक चीज और बता हूँ आप चाहें तो इसको 10 मिट के रिए रख सकते हैं इससे क्यों होता है कि चीनी थोड़ी सी अपने आप में मेल्ट हो जाती है और जब हम बनाते हैं तो हम बनाने में हमारी चीनी घुलने में ज़्यादा समय नहीं लगता पर मैं आपको साथ साथ बना के बता रही हूँ अब हम गैस अन करने के बाद जब इसमें एक बार उबाला जाएगा तो हम इसे सिम कर देंगे और धीमी आज प जाते जाएं इसे नीचे नहीं चिपके वैक्स जब भी आप बनाएं तो बहुत पेशेंस रखें जन वाजी में बिल्कुल नहीं करें कि बहुत जल्दी तेज आँच पे कर दिया तो कई बर कहता है कि आपके चीनी के कंण ये भी रह जाते हैं पूरी तरह मैंट नहीं होता और आपकी ये बहुत थिक हो जाती है तो ऐसा बिल्कुल ली करें आराम से बनाएं इसको इससे पहले मैंने आपको लेमन की बना कर बताया था हनी की बना कर बताया था साइथिक एस लिए फूट की बता रही हूं क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो फूट बेस जो प्रॉट इस वेकस को आप साल भर्तक के लिए पेप कर करकर किसी भी जार मे हैं या डबवे मीं आप रख सकते हैं जब भी आप इसे यूज करें तो आप किसी गरम पानी में यह तो रख लें या अगर आपके पास wax कीचार है तो उसमें डाल के निवाया कर लें ज्यादा तेज गरम करने की बिल्कुछ ज़रूरत नहीं है एक चीज आउर बताती हूं जब आप wax करते हैं तो wax को जब आप spread करते हैं तो उसको उसी side में करें जहां कि आपकी growth है जिस मतलब तरह आपके मालों अगर growth बालों की इस तरह है ऐसे है तो आप wax ऐसे ही लगाए और जब पती को खेचे हैं तो आप strip को खेचते समय उसको opposite side में खेचे तो इससे आपके बाल बिल्कुल नहीं रहेंगे देखिए इसमें उबाल आने लग गया है जैसी तेज चूबा लाएगा मैं इसको सिम करगेंगी सिम से मीडियम की बीच रखेंगे अपर जैसी गाड़ी हो ही लगेगी आपको बीच-बीच में चेक करना पड़ेगा आपको एक से दो तार के बीच चासनी बनानी पड़ेगी चासनी को अगर सग्डीयम बनाते तो एक तार की चासनी स्फिशन्ट होती है लेकि अगर आप जहां रहते हैं वह मौश्चर है क्लाइमिट में या बरसाद का मौसम है अब मैंने शिम कर दिये गैश को तो क्या होता इसना सुन्दर कलरा इसका नाच्रूल, धीमी आजपीस को पकने दे, थोड़ी बनाएंगे तो 5-7 मिंट में आपकी बन जाएगी और अगर क्वांटिटी ज्यादा बनाते हैं तो उतना ही टाइम बढ़ता चला जाएगा अभी मुश्चित साब को आच से 10 मिंट में आपकी बन जाएगी वैक्स हलका साम तेज कर लेते हैं भ最 HASब जादा धुमी है इसलिए थोड़ा सा मीडियम कर लेते हैं the skin इसमें चीनी घुले लेगे इसलिए वांप उसको अगर कर सकते हैं dil तक तक चीनी ना गुले, तक तक आँच को तेज मत करना, थोड़ा सा तेज करते हैं, बहुज़ादा ने. मैंने क्योंकि अब मेरी चीनी पूरी तरह से मेल्ट हो चुकी है, बस अपर थोड़ा सम करूगी क्योंकि ज्यादे तेज होगी है, मैंने आपको पहले भी बताया था कि वेक्स को कैसे चेक करते हैं, फिर मैं आपको अच्छी तरह बता दूगी, इस उंगली से लेकर इस अंगूठी के बीच हम इसको चेक करते हैं, आप तुरंत गरम को ना करें, किसी प्लेट पा या कदोरी में इसकी दो भूण डालें, और आपको आपको क्योंकि आदत है, तो इसलिए मैं इसलिए उठा लेकी पर आप ऐसा बिल्कुल नहीं करें, या फिर चम्मच में डालके इसको थुड़ा से थंडा करें, और फिर ऐसे ले, और ये लिखे, ये उंगली और ये अंगूठा, इसके बीच में यूँ करें, करें, अब हम इसे फिर चेक करेंगे, कि इसकी तार बनी के नहीं देखे, कितना अच्छा तार बन गया है, और एक नहीं करीब दो तार की मैंने ठिक बनाई है, जससे जो अपने, जो हेर ग्रूथ होती है, अगर बहुत थिक होती है, और इसलिए नहीं निकलते, तो उनके ल पक जाएगे, और आपके जैसे अपर लिप अगर पे जो हेर रहते हैं, वो भी इसलिए से निकल जाएगे, तो आप इसको जरूर से बना के देख सकते हैं, क्योंकि बनाने में बहुत एज़ी और खास तौर से फूट होने की वज़े से, यह ना तो आपको कोई अलर्जी हो सबसे पहले जो आपका हेर ग्रोथ वाला हिस्सा है उस पर आप तैलकम पाउडर लगाए, थोड़ा सा ड्राइ करें, तो यह मैं तैलकम पाउडर लगा रही है उस पर और इसको ऐसे फेला ले, जिससे यह ड्राइ हो जाए इसकी नापकी, आपको दिखे होगे लंबे-लंब एसे सब्सेट करना है, अपोज़ट साइड में सिर्फ हम इसको खेचेंगे, लेखी मैं थोड़े से हिस्से में लगाया है, और मैं इसके उपर लगा रही हूँ, कपड़े की जो स्ट्रिप्स होती है वो, आप जैसी चाहे वैसे लगाए, पर कपड़े की जो मोटी स्ट्रि यह वापिस यूज में आ सकती है, यह देखिए, अगर उपर से जरा सा भी गीला लगे, तो आप थोड़ा से इस पर टैलकम पाउडर और लगाएं, और लगा कर उसको अच्छी तरह से रब्द करें, इससे क्या होगा, कि बाल आपके अच्छी तरह निकल जाएंगे, आप नीचे से इसको टाइट पकड़िए, जिससे आपके पेन कम हो, और ऐसी स्ट्रेप को खेंच लिए, यह देखिए, एक एक बाल अच्छी तरह निकल गया है, कितनी अच्छी बनी है, कुछ लोगों ने मुझे पहले का कि आपने निकाल के निखाया, इसलिए मैंने आपको न कितनी अच्छी बनी है, तो चलिए आप बना कर जरूर से देखिएगा, तो चलिए मिलते हैं अगली नही रेसिपी के साथ, थाइंक यू,